अर्धवार्षिक एवं तिमाही संयोजन पर चक्रवृद्धि ब्याज की गणना। वर्तमान में कई कार्यों एवं बैंकों में ब्याज की गणना वार्षिक न करके अर्धवार्षिक या त्रैमासिक की जाती है, अर्थात हर छह माह अथवा तीन माह में मूलधन बदल जाता है। जब ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित किया जाता है तो एक वर्ष में दो छमाही यानी कि दो अर्धवार्षिक होता है और ब्याज की दर आधी हो जाती है। तथा यदि ब्याज तिमाही संयोजित किया जाए तो इस स्थिति में एक वर्ष में चार तिमाही होती है और ब्याज की दर एक चौथाई हो जाती है। इनकी गणना इस प्रकार की जाती है। पहला, अर्धवार्षिक संयोजन होने पर मिश्रधन बराबर मूलधन गुणित कोष्टक में एक धन अर्धवार्षिक ब्याज दर बटे सौ पूरे की घात अर्धवार्षिक की संख्या। दूसरा, तिमाही संयोजन होने पर मिश्रधन बराबर मूलधन गुणित एक धन तिमाही ब्याज दर बटे सौ पूरे की घात तिमाही की संख्या। करके देखें। पहला, डेढ़ वर्ष के लिए पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से चार हजार रुपये का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। दूसरा, यदि ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक हो तो पंद्रह सौ रुपये पर दस प्रतिशत वार्षिक दर से डेढ़ वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज की गणना कीजिए। तीसरा, दीपक ने एक बैंक से अस्सी हजार रुपये कर्ज लिया। यदि ब्याज की दर दस प्रतिशत प्रति वर्ष और समय दो वर्ष हो तो उसके द्वारा कुल देय राशि में अंतर ज्ञात कीजिए, जब पहला वार्षिक संयोजन हो, दूसरा अर्धवार्षिक संयोजन हो।